विज्ञान। भारतीय विज्ञान कांग्रेस के उद्घाटन सत्र के पहले अध्यक्ष 1914 में सर आशुतोष मुखर्जी। पनबिजली संयंत्र दार्जिलिंग के पास सिदप्रोंग अठारह में कमीशन किया गया। बिजली पाने का स्थान अठारह में दार्जिलिंग, उसके बाद अठारह में कलकत्ता और 1902 में कोलार गोल्ड फील्ड्स। मैन इन स्पेस राकेश शर्मा 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को सोयूज टी माइनस ग्यारह में सवार थे। वे दुनिया भर में अंतरिक्ष में एक सौ अड़तीसवें व्यक्ति थे। महिला अंतरिक्ष में कल्पना चावला ने 19 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को स्पेस शटल कोलंबिया की उड़ान एस टी एस माइनस सतासी में सवार हुई। वह संयुक्त राज्य अमेरिका की नागरिक थीं और इस कार्यक्रम के दौरान उन्होंने अमेरिका का प्रतिनिधित्व किया था। टेस्ट-ट्यूब बेबी दुर्गा अग्रवाल, जन्म 1978। अंटार्कटिका के लिए वैज्ञानिक अभियान 1981। परमाणु रिएक्टर अप्सरा, मुंबई, महाराष्ट्र। भारत में पहला आनुवंशिक रूप से संशोधित खाद्य उत्पाद बीटी अंडे का पौधा हाइब्रिड। उपग्रह आर्यभट्ट 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च किया गया। शैक्षिकी सेवाओं के लिए विशेष रूप से समर्पित उपग्रह ईडीयूएसआईटी। सफलतापूर्वक स्वदेशी प्रक्षेपण यान एस एल वी माइनस तीन। भावी अंतरिक्ष पर्यटक संतोष जॉर्ज कुलगारा 2009 में वर्जिन गैलेक्टिक में सवार होकर प्रस्तावित। क्लोन जानवर भास सपुरा। 1850 में कोलकाता और डायमंड हार्बर के बीच पहली प्रायोगिक इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ लाइन शुरू की गई थी। अठारह सौ इक्यावन में इसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के उपयोग के लिए खोला गया था। अठारह सौ चौवन टेलीग्राफ सेवा को जनता के लिए खोला गया। पहला टेलीफोन एक्सचेंज 28 जनवरी अठारह सौ बयासी को भारत के काउंसिल के सदस्य मेजर ई बारिंग ने कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में टेलीफोन एक्सचेंज खोलने की घोषणा की। कलकत्ता में सेंट्रल एक्सचेंज नाम का एक्सचेंज कुल तिरानवे ग्राहकों के साथ साथ काउंसिल हाउस स्ट्रीट में इमारत की तीसरी मंजिल पर खोला गया था। उस वर्ष बाद में बॉम्बे ने एक टेलीफोन एक्सचेंज खोलने का भी गवाह बनाया। 1902 सागर द्वीप और सैंडहेड्स के बीच स्थापित पहला वायरलेस टेलीग्राफ स्टेशन। 1907 कानपुर में टेलीफोन की पहली केंद्रीय बैटरी शुरू की गई। एक नौ एक तीन, एक नौ एक चार शिमला में पहला स्वचालित एक्सचेंज स्थापित किया गया। 1927 ब्रिटेन और भारत के बीच रेडियो टेलीग्राफ प्रणाली, जिसमें खड़की और दौंड में imperial wireless chain beam station थे, 23 जुलाई को लॉर्ड इरविन द्वारा किंग जॉर्ज पंचम के साथ अभिवादन का उद्घाटन करके। 1933 ब्रिटेन और भारत के बीच रेडियो टेलीफोन सिस्टम का उद्घाटन हुआ। उन्नीस सौ तिरपन बारह चैनल वाहक प्रणाली शुरू की गई। 1960 लखनऊ और कानपुर के बीच पहला सब्सक्राइबर ट्रंक डायलिंग रूट शुरू किया गया।
1975 मुंबई सिटी और अंधेरी टेलीफोन एक्सचेंज के बीच पहला पीसीएम सिस्टम चालू। 1976 पहला डिजिटल माइक्रोवेव जंक्शन शुरू किया गया। उन्नीस पुणे में स्थानीय जंक्शन के लिए पहला ऑप्टिकल फाइबर सिस्टम शुरू किया गया। 1980 सिकंदराबाद, तेलंगाना में स्थापित घरेलू संचार के लिए पहला सैटेलाइट अर्थ स्टेशन। उन्नीस सौ तिरासी मुंबई में ट्रंक लाइनों के लिए पहला analogue stored program control exchange. उन्नीस सौ चौरासी कलकत्ता में पहली भूमिगत मेट्रो रेलवे प्रणाली। उन्नीस सौ चौरासी डिजिटल एक्सचेंजों के स्वदेशी विकास और उत्पादन के लिए स्थापित सी डॉट। 1990 भारत में पहला प्रौद्योगिकी पार्क टेक्नोपार्क त्रिवेंद्रम लॉन्च किया गया। उन्नीस सौ पचानवे दिल्ली में 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को गैर वाणिज्यिक आधार पर पहली मोबाइल टेलीफोन सेवा शुरू हुई। 2014 मार्स ऑर्बिटर मिशन के सफल प्रक्षेपण के साथ अपने पहले प्रयास में मंगल की कक्षा में प्रवेश करने वाला पहला देश। 2015 A SAT training and research institute मानव में भारत में पहला तीन डी प्रिंटेड ह्यूमनॉइड रोबोट।